गाजा के एक हॉस्पिटल में रॉकेट से हमला किया गया है, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा लोग हैं वो घायल हुए हैं और उनकी डेथ भी हो गई है। अभी बताया जा रहा है लगभग 500 जो लोग हैं उनकी डेथ हो गई है इस हमले में और एक काउंटिंग बढ़ भी सकते हैं क्योंकि अभी जो रेस्क्यू ऑपरेशन है वो चलाए जा रहे हैं और इसके कारण जो हमास है उसके द्वारा वार्निंग दी गई है, साथ ही साथ जो दूसरे देश है उनके द्वारा भी वार्निंग दी गई है कि वो जल्द ही जो Israel है उस पर अटैक करेंगे, जिसमें जो हिजबुल्लाह है, ईरान है, उनके द्वारा साफ कह दिया गया कि अब जो आगे वो इन्वॉल्व होंगे इस युद्ध में। जो लोग चैनल पर नए आए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इस प्रकार की जो वीडियो है फैक्ट अफेयर चैनल पर रेगुलर मिलती रहे और आप सिंपल वे में इंटरनेशनल जो न्यूज़ है या कॉन्फ्लिक्ट है उसको ईजी वे में समझ सकें। So please do subscribe fact affair channel. ये दिन गाजा के लिए एक बुरा दिन था क्योंकि हॉस्पिटल पर स्ट्राइक के कारण जो कई सारे जो लोग हैं, लगभग बताया जा रहा है जो 500 लोग हैं उनकी डेथ हो गई है और इस ब्लास्ट में कई सारे जो लोग हैं वो घायल भी हुए, जिसमें जो छोटे बच्चे हैं वो भी इसमें शामिल है। इनोसेंट पीपल पर ये हमला किया गया है, एक तरीके से उनको टारगेट बनाने की कोशिश की गई है और इसके कारण जो कई सारे देश हैं उनके द्वारा रिएक्ट किया गया है, जिसमें हम बात करते हैं जो रशिया उसके द्वारा भी रिएक्ट किया गया है और इंडिया के द्वारा भी रिएक्ट किया गया है। वहीं जो अमेरिका है उसके द्वारा एक स्टेटमेंट अलग से दी गई है। पुतिन का कहना है कि जो स्ट्राइक की गई है गाजा के हॉस्पिटल पर वो लोगों को कैटास्ट्रॉफी करने की कोशिश की गई है, जिसमें जो कई सारे लोग हैं, इनोसेंट लोग हैं, वो मारे गए हैं। वहीं हम बात करते हैं जो इंडिया के प्राइम मिनिस्टर उनके द्वारा इसको कंडेम किया गया है और, और उनके द्वारा कहा गया कि वो डीपली शॉक्ड हैं कि इस प्रकार का जो अटैक है वो हॉस्पिटल पर हुआ है और उनका ये भी कहना है कि जो इसमें मारे गए लोग हैं उनको न्याय मिलना ही चाहिए। एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे आप पीएम मोदी का ये पोस्ट देख सकते हैं, deeply shocked at the tragic loss of lives at the Al Ahli hospital in Gaza. उनके द्वारा ये भी कहा गया कि इस वॉर में जो सिविलियन मारे जा रहे हैं वो मैटर ऑफ कंसर्न है और इसमें दोनों देशों को ये सोचना चाहिए, यानी जो हमास है उसको भी जो निर्दोष लोग हैं उसको नहीं टारगेट करना चाहिए और साथ ही साथ जो Israel है उसको भी ख्याल रखना चाहिए कि जो दोनों का कॉन्फ्लिक्ट है वो एक दूसरे के साथ है, ना कि जो इनोसेंट लोग हैं उनके साथ। वहीं जो बिडेन का कहना है कि गाजा के हॉस्पिटल पे जो ब्लास्ट हुआ है वो Israel द्वारा नहीं बल्कि जो अदर टीम है उसके द्वारा किया गया है। अदर टीम का मतलब है कि जो हमास है उसके द्वारा ही रॉकेट से हमला किया गया है हॉस्पिटल पे। मिडिल ईस्ट में हमास और Israel के बीच में जो जंग है उसके कारण जो अशांतियाँ लगातार बढ़ती जा रही है, जिसके बीच जो जो बिडेन है वो Israel में आए हैं ताकि जो टर्मोइल है वो बढ़ रहा है उसको कम किया जा सके और जो दूसरे देश हैं इसमें इन्वॉल्व ना हो, जिसमें हम बात करते हैं ईरान या फिर जो लेबनान है उसकी तरफ से जो Israel है उस पर कोई अटैक ना किया जाए, जिसकी वजह से जो बिडेन है उनको Israel आना पड़ा है और कहीं ना कहीं जो मिडिल ईस्ट के दूसरे देश हैं उनके साथ भी उनकी बातचीत होगी। और साथ ही साथ उनका ये भी कहना है कि जो Israel है उसको पूरा सपोर्ट है अमेरिका का। वहीं जो Israel की फोर्स है उसके द्वारा कहना है कि ये जो अटैक हुआ है गाज़ा के हॉस्पिटल पर उनके द्वारा नहीं किया गया है और उनके पास इसके एविडेंस है। उनके द्वारा ये भी कहा गया कि जो हमास है उसके रॉकेट्स मिसफायर होकर हॉस्पिटल पे गिर गए, जिसकी वजह से काफ़ी जो लोग हैं उनकी डेथ हो गई है और बहुत सारे लोग इसमें घायल हुए हैं। वहीं ईरान के सुप्रीम लीडर द्वारा ये एक्यूज़ किया गया है इसराइल को कि उसके द्वारा एथनिक क्लीनिंग की जा रही है गाज़ा में, यानी एक ही धर्म के जो लोग हैं उनको टारगेट किया जा रहा है वहाँ पे और उनका सफाया किया जा रहा है ताकि वो गाजा स्ट्रिप पे अधिकार कर लें। वहीं हम बात करते हैं जो हिजबुल्लाह उसके द्वारा लेबनान बॉर्डर पे ओपन फायरिंग की जा रही है, जिसके कारण जो हिजबुल्लाह है वो लगातार इसराइल की आर्मी पर रॉकेट से हमला कर रहा है। gaza hospital के कारण जो मिडिल ईस्ट है वो वहाँ पे लगातार आउटरेज होता जा रहा है और जो लोग हैं इसके खिलाफ विरोध कर रहे हैं, लोग सड़कों पे आ रहे हैं और जो डॉक्टर है वो स्ट्रगल कर रहे हैं कि जो हॉस्पिटल में ब्लास्ट हुआ है उनके जो सर्वाइवर हैं उसको कैसे ना कैसे बचाया जा सके। युद्ध कभी भी फ़ायदेमंद नहीं रहा है क्योंकि इसका जो कॉस्ट है इनोसेंट पीपल को चुकाना पड़ता है, जो कि हाल ही में इसराइल और हमास के कॉन्फ्लिक्ट में हम देख सकते हैं दोनों तरफ से काफ़ी ज़्यादा लोग हैं, इनोसेंट लोग हैं, वो इसमें मारे जा रहे हैं। So that is end of the video. इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे एक नए टॉपिक के साथ। अगर आपकी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।